हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। किसी भी देश के लिए सबसे टफ समय तब होता है जब उसी देश के लोग अपने ही सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करना शुरू कर दे। मैं बात कर रहा हूं इसराइल और नेतन्याहू के बारे में। बीते कुछ समय से इसराइल में बढ़ चढ़कर प्रोटेस्ट किया जा रहा, जहां पे वहां के लोग ये कह रहे हैं कि नेतन्याहू को जल्द से जल्द रिजाइन दे देना चाहिए और उसके बाद इसराइल में इलेक्शन कराया जाए। इसी बीच बहुत सारे एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जिस तरीके से प्रोटेस्ट किया जा रहा है इसराइल में, ऐसा प्रोटेस्ट इसराइल के हिस्ट्री में आज तक नहीं देखा गया। क्योंकि हम एक कॉम्प्लेक्स टॉपिक को समझने का प्रयास कर रहे हैं और geopolitics में कोई भी इवेंट आइसोलेटेड नहीं होता है, एक इवेंट से मल्टीपल इवेंट्स कनेक्टेड होते हैं। इससे पहले कि हम समझे कि नेतन्याहू के खिलाफ प्रोटेस्ट क्यों हो रहा, उसके पहले कुछ बातों का जानना बेहद जरूरी होता है। नॉर्मली कोई भी देश दो ही कंडीशन में वॉर में जाता है। सबसे पहला कंडीशन तो तब होता है जब वो देश अगर वॉर में नहीं जाए तो उसके एग्जिस्टेंस पे ही सवाल उठ जाएगा, और दूसरा तब होता है जब किसी देश के हेड ऑफ स्टेट अपने ही देश में काफी अनपॉपुलर हो जाए और वो किसी भी तरीके से नेशनलिज्म का जो फीलिंग्स है उसको एक्सप्लॉइट करें और अनपॉपुलैरिटी को पॉपुलैरिटी में कन्वर्ट करें। इसराइल में बीते कुछ सालों से बेंजामिन नेतन्याहू काफी ज्यादा अनपॉपुलर हो गए, जिसके कारण कहीं ना कहीं उनको कोई एक इवेंट ऐसा ढूंढना था जिससे कि वो पूरा मोमेंटम को चेंज करे और कहीं ना कहीं इसराइल में नेशनलिज्म का फीलिंग्स को दोबारा से डेवलप करे। अगर बात किया जाए हमास ने जो अटैक किया था 7 अक्टूबर को, इसके बारे में मल्टीपल रिपोर्ट्स ये सजेस्ट करते हैं कि इसराइल और वहां के इंटेलिजेंस एजेंसीज को ये बहुत पहले ही मालूम पड़ चुका था कि हमास कोई ऐसा पॉसिबल अटैक करने के बारे में सोच रहा है या इनफैक्ट उसके बारे में ट्रेनिंग भी कर रहा। अभी भी शायद दिमाग में कुछ सवाल होंगे जहां पे ये लग सकता है कि आखिर में किसी भी देश के प्राइम मिनिस्टर ये क्यों चाहेंगे कि उनके देश में अटैक हो और उनके ही देश के लोगों को मारा जाए। तो ऐसा वॉर में होता है। और अगर आप first world war, second world war या इनफैक्ट इंडिया चाइना के बीच में जो वॉर हुआ था, अगर वक्त मिले, अगर आप इन सब को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि ये बहुत ही कॉमन फिनोमिना है जहां पे लीडर्स अलग अलग देशों के नेशनलिज्म का जो फीलिंग्स होता है उसको एक्सप्लॉइट करते हैं और उस फीलिंग का, उस मोमेंटम का अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर स्पेसिफिकली बात किया जाए नेतन्याहू के बारे में तो इनके ऊपर मल्टीपल करप्शन के चार्जेस लगे हुए हैं और बहुत सारे मामले ऑलरेडी कोर्ट में हैं। इसी में से एक मामला है जब नेतन्याहू 2009 से लेकर 2016 तक जब प्राइम मिनिस्टर रहते हैं इसराइल के, तो इसी बीच जर्मनी के साथ कुछ डिफेंस पैक्ट साइन होता है जहां पे सबमरीन्स और उससे संबंधित इक्विपमेंट्स को परचेस किया जाता है। लेकिन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज का यह मानना है कि जिस तरीके से प्रोसेस को सरपास किया गया, यानी कि जब भी किसी देश के साथ डिफेंस पैक्ट या किसी भी तरीके का जब पैक्ट्स होते हैं तो उसके पीछे बहुत सारे चीजों का ध्यान रखा जाता है। लेकिन जिस तरीके से नेतन्याहू जर्मनी के साथ डिफेंस डील करते हैं, यहाँ पे चांसेस काफी हाई है कि इस डिफेंस डील में करप्शन किया गया है। एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही कहना है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज का जो खुद इसराइल के ही हैं। तो कहीं ना कहीं नेतन्याहू को ये प्रूव करना है कि ये एक बहुत ही स्ट्रांग लीडर हैं और अगर ये इसराइल के प्राइम मिनिस्टर नहीं रहेंगे तो इसराइल का जो अस्तित्व है वो खतरे में आ जाएगा। तो इन सब वजह से भी नेशनलिज्म का जो फीलिंग्स है उसको आर्टिफिशियल तरीके से डेवलप किया जाता है और पूरे मोमेंटम को चेंज किया जाता है अपने फेवर में। क्योंकि 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने अटैक किया था, उसके बाद जो पूरा मोमेंटम होता है इसराइल में वो चेंज होके इसराइल वर्सेस हमास हो जाता है। लेकिन अगर आप उसके पहले बात करें यानी कि साल 2023 के जनवरी फरवरी के महीने में, तो इनफैक्ट उससे पहले भी नेतन्याहू के खिलाफ प्रोटेस्ट हो रहे थे। अगर खास करके बात किया जाए जिस तरीके से नेतन्याहू इसराइल के पार्लियामेंट में बिल को इंट्रोड्यूस करते हैं और उस बिल को पास भी करवा लेते हैं, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट के जजेस का जो अपॉइंटमेंट है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली या यूं कह ले कि किसी भी तरीके से जो सरकार है वही करेंगे और कोई भी ऐसा फैसला सुनाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जो सरकार के खिलाफ होगा तो वो ऑटोमेटिकली नल एंड वॉइड हो जाएगा। तो अगर आप चीजों को कनेक्ट करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इनके खिलाफ बहुत सारे मामले हैं जो ऑटोमेटिकली कोर्ट में हैं और अगर सरकार किसी भी तरीके से जजेस का अपॉइंटमेंट अपने हिसाब से करेंगे तो कहीं ना कहीं उस केस के ऊपर उनका पूरा टोटल कमांड रहेगा। तो यहां से भी आप मोर और लेस समझ सकते हैं कि किस तरीके से नेशनलिज्म के फीलिंग्स को एक्सप्लॉइट किया जाता है। ये the times of Israel का आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं लोग कुछ इस तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे हैं और बढ़ चढ़कर ये क्लेम किया जा रहा है कि जिस तरीके से इसराइल को जबरदस्ती के वॉर में ढकेल दिया गया है। एक चीज को समझना हमारे लिए बेहद जरूरी होता है कि किसी भी देश के लिए ये जरूरी होता है कि जो उसके आस पड़ोस के देश है उनके साथ रिलेशंस अच्छे रहें। अगर रिलेशंस अच्छे नहीं रहेंगे तो कहीं ना कहीं एक जो टेंस एटमॉस्फेयर है वो बरकरार रहेगा और इस चीज को इसराइल के जो कॉमन सिविलियंस है उनको ये चीज समझ में आना शुरू हो गया। इन्हीं सबको देखते हुए इसराइल में जो किसी टाइम पे गवर्नमेंट के लिए काम करते थे या इनफैक्ट जो इंटेलिजेंस एजेंसीज में काम करते थे, उनका ये मानना है कि नेतन्याहू अब तक के इसराइल के हिस्ट्री में सबसे खराब प्राइम मिनिस्टर हैं। और ध्यान रखा जाए ये सब स्टेटमेंट वो दे रहे हैं जो किसी टाइम पे गवर्नमेंट के लिए काम कर चुके थे या in fact high ranking officials थे और साथ में वो इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में भी काम कर चुके थे। जैसा कि हम सभी को पता है कि मोसाद एक इंटेलिजेंस एजेंसी है, लेकिन मोसाद जो इंटेलिजेंस गैदरिंग करता है वो आउटसाइड इसराइल करता है, यानी कि वो फॉरेन अफेयर्स को देखता है। और अगर वहीं पे बात किया जाए शिन बेट के बारे में तो ये भी एक इंटेलिजेंस एजेंसी है, लेकिन ये देश के डोमेस्टिक इंटेलिजेंस को गैदर करता है। साथ में एक बात का और ध्यान रखिए कि इसराइल में जो प्रोटेस्ट होता है वो सैटरडे को प्रोटेस्ट होता है। इसके पीछे का वजह है कि इसराइल में जो वर्किंग डेज होते हैं वो संडे से लेके या तो थर्सडे तक होते हैं या तो फ्राइडे तक होते हैं। तो जैसा कि नॉर्मली होता है कि सभी देश में संडे एक ऑफ डे होता है, उसी तरीके से इसराइल में जो ऑफ डे होता है वो सैटरडे को होता है। साथ में जितना बड़ा खतरा आज ईरान इसराइल के लिए नहीं है, उससे कहीं बड़ा खतरा हिजबुल्लाह आज इसराइल के लिए है। और इस चीज को बखूबी इसराइल और यूएस दोनों समझता है। और हिजबुल्लाह इतना केपेबल है कि वो पूरा का पूरा जो मिडिल ईस्ट है उसको डिस्टर्ब कर सकता है। और अगर किसी भी तरीके से हिजबुल्लाह फुल फ्लेज वॉर में उतर जाता है तो चांसेस काफी हाई हो जाएंगे कि वो सारे देश हिजबुल्लाह या लेबनान को सपोर्ट करना शुरू कर दें जिनके संबंध यूएसए और इसराइल के साथ अच्छे नहीं हैं। अब दिमाग में एक सवाल आ सकता है कि आखिर में हिजबुल्लाह ईरान से भी बड़ा थ्रेट क्यों है इसराइल के लिए? तो इसके पीछे का वजह बहुत ही साफ है कि हिजबुल्लाह एक आर्म्ड ग्रुप है जो बिलोंग करता है लेबनान को, और लेबनान और इसराइल का बॉर्डर लगता है। तो कहने का मतलब है कि अगर दुश्मन आपके करीब बैठा हुआ है तो वो आपके सभी मूवमेंट को एनालाइज करेगा और दुनिया का कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं है जो फुल प्रूफ है। तो कहने का मतलब है कि किसी तरीके से हिजबुल्लाह इसराइल के डिफेंस सिस्टम में जो खामियां हैं उसको वो देख लेगा, समझ लेगा, जिसके कारण क्या है कि जो इस वॉर का डैमेज है वो काफी बढ़ जाएगा। तो एग्जैक्टली ये बेहद कह पाना मुश्किल होता है कि जब एक फुल फ्लेज वॉर होता है तो कौन सा देश किसको सपोर्ट करेगा। उसके बाद बीते कुछ सालों में जिस तरीके से यूएस का फॉरेन पॉलिसी डिग्रेड हुआ है, या यूं कह ले कि इनमें वो कैपेबिलिटीज नहीं बचा जहां पे वो किसी भी तरीके से जो वॉर है उसको रोक सकें, वहीं पे बहुत सारे यूएस के ऑफिशियल्स का ये मानना है कि अगर किसी भी तरीके से लेबनान फुल फ्लेज वॉर में आ जाता है तो ये मिडिल ईस्ट का जो क्राइसिस है वो काफी बढ़ जाएगा। तो इस वीडियो को अगर हम सिंपली कंक्लूड करना चाहें तो हमारे पास सफिशिएंट एग्जाम्पल है जिसको देख के हम समझ सकते हैं कि कितनी बार आर्टिफिशियल तरीके से वॉर को क्रिएट किया जाता है ताकि लीडर्स अपने खोए हुए पॉपुलैरिटी को दोबारा से रीगेन करें, और इस बीच में जो सबसे अधिक सफरिंग होती है वो वहां के कॉमन सिविलियंस को होती है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.